असीब साथ तोड़ा चैनल भी गंदा आंड़ा है तो तुसी भी गंदे आंड़े जाबत हो यह जानों पांडमर आसी कंजर कहा कि पांडमर आदल जैसा इंटलेक्शल आदमी इस तरह की बात कर सकता हैं मुझे बाई गाउड उमर आदल साथ अपता ही की नहीं आरा तो अनल थेटर कमुलिटी यह ना प्यार कर दी हो तुसे उना लो छेट दे पर हो ओना लो कह रहे हो पांडमर आसी असलम अलेकुम आप देख रहे हैं शान पाकिस्तान और मैं हूँ आपका देशी एंकर जायद था जैसा कि आप देखर के हमारे साथ थेटर इंडस्टी के किंग आफ कमेड़ी शाहिद खर्जा मजूद हैं जिनने टीवी किया फिलन की मूवी की और जिस प्लेट फरब पे वहां जाकि अपना लोहा मनवाया है और एक बहुत बड़े खांदान से इनका तालूक है आपद खांस साथ इनके बड़े भाई हैं और यह बहुत बड़े फनकारों के एक खांदान की लेड़ी से इनसे बात करेंगा उमर आदल इस वक्त ट्रेंड में जा रहे हैं गंदा अडिया चैनल पर उनोंने थेटर के हवाले से बहुत तलग बाते की और खांस तोल पे फीमेल ऑफियमेल के और नकाह हमारा इसथी में एक जाइस काम है हम चाहिए बहुत थे पाते की हम इस पे इस उनकार करें हम कन स्ज into और इसम्हेर कर एक एनसे 101 थ्याफ उन्हाऑ यह इस वक्त ट्रेंड में चल रहे हैं उमर आदल साथ मुझे एक जिब इस बात की समझ आई नहीं रही के उमर आदल जैसा इंटलेक्शल आदमी इस तरह की बात कर सकता है मुझे उन लोगों ने बड़ा का कि थेटर के वाले से उने बहुत बोला है यह कहा है मैं नहीं मान रहा था फिर मैंने वो प्रोगराम किसी के कहने पर देखा फिर उन्होंने दूसरी बात की कि जो शादी है यह कॉंटेक्ट है जब तक हो इसे रखना चाहिए ना हो तो इसे देना चाहिए यह उन्होंने कहा है मुझे नहीं समझ आ रही कि इतना पड़ा लिखा इंसान इतना इंट्रलेक्शल आदमी है उमरादल साफ का मैं बड़ा फैन हूं मेरी बड़ी अच्छी दोस्ती है उनसे लेकिन जो बाते उन्होंने कहीं है मुझे बाई गौड उमराद शौरत भी नहीं शौरत उनके पास है वो जो रेटिंग होती है या फालोइंग या कमाई के लिए हसीब भाई के लिए आपने ये कह दिया हसीब भाई पहले तो मुझे आप पताए ना आखों में आखे डाल के बात करें कि थेटर के आर्टिस्टों ने आपको यह तक भेज आपने मेरे सामने इंटर्व में कहा है कि यह जो मैंने गंदा अंडा प्रोग्राम बनाया है यह मैंने नसीम विकी साब के कहने पर बनाया है नसीम विकी थेटर का वो राइटर डिरेक्टर है जो किसी का तारफ का मुताज ही नहीं है पहले थेटर की हमने सबने हम सब की ठा को ये भी कह दो जिसको आपने गॉड फादर बना रखा है आफताब अकबाल साब को वो बचारे तो इतने नहीं हैं जितने आप लोग कर देते हों हैं बातें करके ना तो मेरबानी फर्माइए वो देखा करें एक टीम वरक होता है यह नहीं होता कि आफताब साब की वज़ा म मैं नहीं जानता था मैं पहली गवाद ताब साब को मिला नसीम विकी साब के फरिश में बैठे थे मासूफ एक वारी वजूद के साथ तो मेरा विकी भाई ने का कि यह जी आवद खान साब का भाई है चोटा शायद खान यह भी बड़ा अच्छा आटिस्ट है तो मुझे एउनुने बड़ा प्यार कियोंकी मेरे भानी ठीक है bugs नहीं उन्हीं जमझाती के एसी भाई जो जिनकी वजह है इन शूरति है के थेटर के कीज़ु ने पिंटरीव किया है सर आप तीटर के लोगों का इंटर्व्यू करके और उना को कंदा करना चले हैं वो कॉल तो पिर आप पर फित हुआ कि बचे उसके शर्से जिस पर तुमने इसान किया कॉल मुश्किल खुशा मौला एली का तो कुछ खुडा का खौफ करें हम हम एक ब्रादरी हैं हम आपस में भाई हैं हम एक दूसरे पर कीचड़ उच्छालते हुए अच्छा नहीं लगते और उमर आदल साथ बड़े लोगों ने मुझे का इंट्रिवू दें यह मेरा छोटा भाई है मैं मजबूर हो गया हूं मैंने बड़े लोगों को ना कि है लेकिन आज क्योंकि बात हो गई है तो आप माशाला इतने पड़े लिखें तुसी ना हो कहने ने पंजाबी चे मक्हियां देना च्छते चातव तो अनुपता है तुसी ही कि एक जिए पांड़ जेंड़े ने इमरासी उन्देने कंजर उन्देने ते फिर तानुपता है ज यह नहीं चेड़ होगे तो पांड़ भी नहीं चड़ता जेस बराते हो गये उन्देने न वोदे पे ओल भी नहीं चाड़ दे ते प्लीज एड़े लिखे तो अनुपता आप साप के पास होता तो ना मरता अमानो लाग की कोई नहीं पचा सके है और इतने फंकार जिसकी जिस टाइम आई यह उसने जाना है किसे ने परेया मिला चिटना किसे ने किसे तरीक के चाड़ की जाना जूरूर है मौत आणुए उमर अदल साब आनी है मिलो ही आनी है और रेक्शन होगा अब जो बात की याँद समझे नहीं आ रहे कि यह बाते उमर आदल साब कर तो सिरते चाल रख रखो तो अड़े तारू चु तो अपर रही तो अड़त माख रहा है अनके असीर साब ने आखताब इकबाल साब के साथ बड़ा वक्त गुजा रहा है और आखताब इकबाल साब एक सोगर इंसान है कुछ तो सीखा हुआ है नहीं यार सिर्फ पैसा ही नहीं बिल्कुछ सहीवार मैं हुन तो अटे चैनल ही में गाड़ां करते हैं सारे हैं नो ते स्वेरे रेटिंग ते आजेगी तो अटे पैसे भी चार व्यूस भी वाज चानगे लिकिन यारो पंदे में नो अच्छा नहीं कहांगे एदा खिया लखो बड़े तरिक्ये ने पैसे कमान दे असीब भाई और उमर आदल साब प्लीज तुसी बड़े प्यारे आदमी उम्हें तनुज आती तो औरते जानगा मेरे तेना प्यार है तो अटना मेरे शैरदार हो तुसी प्लीज थेटर रही कुछ अना ला फैसलाबाद है आप क्या कहते है उमर आदल साब क यूरे माफ से मेरे साफ से अन्ने वूरा पालोचाइस करना चाहिए करना चाहिए करना चाहिएOD कि मेरे कहने का ये मकसद नहीं था कुछ आर्टास को पीडिय के और यह मंगनी चाहिएग अगर उम लेकिन धिन्म वस्त दूसरा धूत ऎलिट भाईलऑ नहीं है अजिको तोड़को माफी मंगा के बड़े नी ओड़ा लेकिन तुसी तोड़ा एंपक्त बहुत घलत किया मेडिये जिए ठेटर जे फालोर्स ने ओचपी ठेटर जे सिर्फ लॉर लॉर्च कमांच निकले है तीर ते जबांच निकले है अलफाज वापस नहीं आता अगर माफ ही मंगने तुसी ते माफ कर दो कि बाई क्रोड करेबन अवा में जे चुक्ति नहीं और तने ओड़के में माफ करेंगी है मैं नी समझा रही है बाई गौड मैंनो आदल बाई थे उते लवली इंसान है और तो गुफ्तकू करता हुए तो लगदा तुसी सकी भूपी नहीं अपनी पहिन गुफ्तकू कर रहे हैं उन तो लगदा है कि तुसी अपनी वथी पहना गल कारे है और तुस्त आड़ी बड़ी क्लोज फ्रेंड ही तो अटी लवली जी गर्ल फ्रेंड है जर मैं तुसी ए गला कारे है तर लवली ने मोच भूल चाड़ देने, उनना स्टायर क्या बाद है, अजी ते वैन होना दे, लेकिन उनना ने अपता निगी, उनना लोगया, एक कॉंट्रेक्ट नहीं, एक इसलामी फरीजा है, निकाम, मैं तो अड़ा लिखा प्रामात, और नो पढ़िया भी जयदा नही नकाज जड़ा है, इसलामी फरीजा है, और जयज ही तो अड़ते हुदूंदी है, जो तुसी ओ, छेकल में पढ़ दे उनकाज आज, तो फेर तो अड़ते, जड़ते, लोग कॉंट्रेक्ट जड़ा हुदे ने हलाद, नहीं हुदे, कॉंट्रेक्ट और चीज है की, मैं उन लग की फरीजा है, नका राड़ते जया है, जयज ही नकाज जड़ते हुद यहाद जड़त चैज कानगे मैं, पूरे पेहन प्राप पूरे रिष्टेदार 400 बंदा तुसी लिएके जानते चार पाइंस रोड़ना दा कट्था हूंदा है सारे पता हूंदा है अच्छा गंदा आंडा जड़ा पाई है सी भाई ने उन्हें कोई इतराज ने किता कि आप ये गलत बात कर रहे हैं उन्हों पैसे चाहिए ने उन्हों रेटिंग चाहिए थी बस इत्रकार ना के ओ गंदे आंडे दे जिन्ने भी तक्रिव प्रोगरा में जानना मैं वीडियो बुनवानवे को कने स्वेर वीव जांदेशा आखा की पैंट इजगे दी नी या पैसा कमालो सोचल मीडिया थे सॉरी तुसे मैं पूरे सोचल मीडिया नहीं क्या रहे हैं मत्ब मेरे मगरो जो कुछ लोग सिर्फ रेटिंग लें नेगटिव खबर दोख मेंनों ज्यादा सी अबबाई तया है क्यों एसस बाई कालते आफताब ते शोचल में लेहमत साथ दी कहलो लिए अच्छ तुसी कह रहा है कि ओ खेजगड़ाई गई गई जी जी गुफ्त को कोई सी ते गाले के सिपासे के जी आफताब साब ने बचाया ना नू इते गलीयां ते रोलते साथ मैं आफताब साथ पहली रिकॉर्डिंज दो करन डिया मेरे को गड़ी सी सारे को गड़ीया ने हां जी अलहमद्दिलेला ओ एक इंट्रवी ची तुसी कह से के आफताब बाद साब ने नमा मुदा क्यों नी पड़या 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 उन्हुंग यार थेटर दे बंदिया नो लाके ओ एक तो एने तेम रखे एगी हम रिक्वेस्ट करेंगे हसी भाई हमारे सी ओ इंट्रव्यू करो जर्चे तुसी फिर वह जदो ना तुसी इंट्रव्यू किता है मिनू कैसे ने आगे भी निगया कि थेटर देगों नंगे तुसी यार आप रहा हो तो इसाड़े ते वह जब दो पांड मरासी कंजर के की कहता की साबत की करना चाहिए तुसी परदे रहे ना पंड़ामरासीय गजरा चाहिए तुसी भी होई हो भड़ी-बड़ी सेयद ब्रादरी दे लोग ने बाट फैमली दे लोग ने राने ने आवान ने ज तो रिंजा पच्विंजा गर्मी जारी है उफेक्ट कर रही ताल सिर्त टोपी पॉप एंग दिए खाल सब क्या तो खाल कारे लेकर नसी भाई देखे गलती इंसानों से होती है हमसे भी उसकती खाल सब्सक्राइब को गाली लिखन सब्सक्राइब कर देखे मेरी को गाल पुरी लगी है आदल भाई त्या सिर्भाई मुन माफ कार देखे वेखनाला कहेगा कि यारे वड़ा आदमी जड़ा मंगदा पे है कुछ नी उंदा तो अटे कोई फोल नी लाख दे तो आटेता कहले पहले खेती उच्छी जड़ी जी भाई ते आदल साब प्लीज तुसी किसे दे गैंड दे हर ये गल्ला ना करो तुसी फॉकी इंटलेक्शल आदमी हो